जम्मू कश्मीर पर पीएम मोधी की हाई लेवल मीटिंग, जम्मू कश्मीर हमले पर पीएम नेली जानकारी, उपायों और चुनोतियों पर की गई चर्चा। संसदीय मामलों की कैबिनेट समिती ने संसद के मानसुन सत्र को शुरू करने की सिफारिश की। 19 जुलाई से 13 अगस्त के बीच शुरू हो सकता है सत्र। ग्रह मंत्राले ने धील देने के साथ राज्यों को किया अलर्ट, साधानी बरत ने और संक्रमंदर बढ़ने पर कंटेन्मेंट जोन बनाने की दी सला। एशिया के सबसे बड़े हाई स्पीड ट्रेक का इन दौर के पास पीथमपुर में हुआ उद्घाटन, जिसकी लंबाई 11.3 किलो मीटर है के इंद्रिय मंत्री प्रकाश जावरेकर द्वारा किया गया वर्चुली उद्घाटन। दक्षिन एफ्रीका के राष्टेपती जैकब जुमा को अदालत ने ठहराया अवमानना का दोशी, 15 महीने की जेल की सदा सुनाई गई। SBI ने दिया BSBD खाताधारों को जटका, ATM से पैसे निकाल ले और चेकबुक इस्तमाल करना होगा महंगा, एक जुलाई से लागू होंगे नए सर्विस चार्ज। भारतिय शौटपुटर तेजिंदर पाल सिंग टूर ने अंतर राज की एथलेटिक्स चेंपियनशिप में किया शांदार प्रदर्शन, एक बार फिर किया स्वंडपदक अपने नाम। UEFA Euro Cup में स्विजरलेंड पहुचा क्वाटर फाइनल में, विश्व चैंपियन फ्रांस को पांच-चार से दी माग। करंत जोहर ने पोस्ट करकी अपनी अगली आने वाली फिल्म की घोशना, कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और दक्षिन अफ्रिका के चर्चित वकील सरसी संकरन नायर की बायोपिक पर अधारित होगी फिल्म। अभी नेता रन्वीर सिंग करेंगे डिजिटल डेव्यू। ट्विट करदी जानकारी नेट्फ्लिक्स पर एडवेंचर शो में दिखाई देंगे रन्वीर।